अखिल भार्दी विध्यारती परशित केंद्री बिशप इअले शापूल इकाई ने स्थानी परशर एभबом अवस्थाई परशर में मूल बूद सुबधाय नमिलने के अबाब में परदे सरकार एबम बिशप विद्याले परशासन के खिलाब धरना परदर्शन किया और लगातार दूसरे दिन भी कक्षाओं का पून रूप से वहिशकार किया नो दिनों के लगातार परडर्शन के बाद बिशप इद्याले परशासन के नुमाइंदे चातरों से बात करने उनके बीच शहपूर परिसर में आये लेकिन जैसे ही चातरों नी अपनी समस्याएं उनको पताई तो बेच छात्रों के सवालों का जवाब नहीं दे पाए और ना ही उनका सामना कर पाए तथा छात्रों की समस्याओं को अंचुना कर बापिस चले गए अकिल बारती विद्यारती परषद के निए बिश्व विद्यला शाहपूर इकाई ने स्ताई परषद एवं अस्ताई परषद में मूलबुत सुविदायना मिलने के अबाब में परदेश सरकार एवं बिश्व विद्यला परषद के खिलाब धना परदरशन किया और लगाता परदशन के बाद बिशेविदेले परशाशन के नुमाईदे छात्रों से बात करने उनके बीच साहपूर परशर में आए लेकिन जैसे ही छात्रों ने अपनी समस्याएं उनको बताई तो बेच छात्रों के सवालों का सामना नहीं कर पाए तता छात्रों की समस्याओं का अंस सरकारों ने केंद्रिय विशुविदयलों को मातर बोड बेंग की राजनिती के लिए इस्तिमाल किया है यह जो क्देशा ए साथ ही उन्होंने कहा कि विशुविदयला प्रशाशन सबी अस्ताई परिसोरों में मूलबुत शुवदयादेनी में भी असमर्थ जिसके जलते चातर सक्ती को कक्षाओं का पूर्ण रूप से वेश्कार करके परदर्शन करना पड़ रहा है। उसके बाद इकाई अध्यक्ष साहिल राणा ने संबोधित करते हुए परदेश सरकार और बिशोब देला परशाशन को चेताबनी देटे हुए कहा कि अगर परशाशन हमारी मांगों को जलत पूरा नहीं करता है तो ये अंदोलन और उगर होगा और पूर्ण रूप से इसका जिमेबार परदेश सरकार और बिशोब देला परशाशन होंगे परशाशन के रहे हैं तो आप आगे ये परशाशन जारीन होती तब तक हम प्रशाशन के जुद ये परदेशन को चोटे से परदशार चोटवध करते हैं प्रेक के बाद